Hello everyone, welcome to ASPOINT PCS, myself Chandan Prasad. आज के इस सेशन में जो हम एक नया कोर्स स्टार्ट किए हैं जिसमें कि आपका झारखंड करंट अफेयर से संबंधित उसके वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और उसका हम लोग यहाँ पर कंप्लीट डिस्कस करेंगे। इसमें जो प्रश्न शामिल किए जाएँगे वह आपका झारखंड करंट अफेयर्स का 18, 2018 और 2019 से संबंधित, ज़्यादातर आपका 2019 के होंगे और 18 के जो इम्पोर्टेंट जो फैक्ट है, योजनाएँ हैं और जो भी रिलीवेंट मटेरियल है सिर्फ उसी के प्रश्न यहाँ पर शामिल किए जाएँगे। इसमें आपका जितने भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न बन सकते हैं वो सारे चीज यहाँ पर शामिल होगा, जो कि आपके इस बार के एग्जामिनेशन सीजीएल और जेपीएससी पीटी के लिए स्पेशली ये बनाया गया है। इसमें आपका डिटेल हम लोग डिस्कस भी करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर ले। सबसे पहला प्रश्न आज का हम लोग देखते हैं, हाल ही में झारखंड के रांची से प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत किसानों की उम्र 60 साल पूरी होने पर उन्हें कितने रुपए प्रति माह पेंशन के रूप में दिए जाएँगे? तो चलिए हम लोग इस पर डिस्कस कर लेते हैं। आपको बता दें 12 सितंबर 2019 को, डेट याद रखिएगा, 12 सितंबर 2019 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री मानधन योजना का शुभारंभ किया था। इस योजना के तहत जो भी किसान हैं, किसानों के जीवन को सुरक्षित रखने के लिए उनके 60 साल पूरे होने पर उन्हें पेंशन के तौर पर कुछ राशि दिए जाएँगे। उसके लिए पहले क्या करना हो किसानों को कि 18 से 40 साल के जो भी किसान होंगे उन्हें कुछ कंट्रीब्यूट करना होगा, अंशदान जमा करना होगा। उनके एज के आधार पर यह निर्धारित किया जाता है कि उन्हें कितना जमा करना होगा। जब उनका 60 साल पूरा हो जाएगा तो 60 साल के बाद उन्हें प्रति माह तीन हजार रुपए पेंशन इस योजना के तहत दिया जाएगा। इस योजना से करीब आपका बहुत सारे किसानों को, करीब आपका जो 5 करोड़ लघु एवं सीमांत किसानों को इससे लाभ मिलेगा। अभी तक आपको बता दें इस योजना के तहत अंतर्गत 1.16 लाख किसानों का निबंधन हो गया है। क्लियर है? तो जो प्रश्न पूछा गया था इसमें सिंपल सा था कि 60 साल उम्र होने पर कितना प्रति माह पेंशन दिया जाएगा, तो इसका राइट आंसर आपका यहाँ पर डी होगा। दूसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में झारखंड के हजारीबाग में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई को मिले वृत्ताकार दीवार किस काल के बताए गए हैं?
आपको बता दें एस ए एस आई जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है, जो कि आपका जो धरोहर स्थल होते हैं और जो आपका पुराने स्थल होते हैं, उनका ये सर्वेक्षण करता है और वहाँ पर खुदाई वगैरह करता है। तो हाल ही में झारखंड के जो हजारीबाग क्षेत्र है, वहाँ का बरहोरपुर टिलवा टाण में वहाँ पर खुदाई किया गया था पुरातत्विक विभाग के द्वारा, जो पटना का विभाग है उनके द्वारा। तो वहाँ पर खुदाई करने से बौद्ध धर्म से मिले जुड़ी वहाँ पर मूर्तियाँ मिली हैं। साथ ही आपका वहाँ पर एक वृत्ताकार दीवार नुमा आकृति भी नज़र आई है, जो कि आपका बौद्धकालीन मालूम होता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर डी होगा। तीसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में झारखंड के मुख्यमंत्री द्वारा कोनार नहर सिंचाई परियोजना का उद्घाटन किया गया। इस परियोजना से कौन कौन से ज़िले हैं जो लाभान्वित होंगे? ये जो योजना था या फिर जो परियोजना है, प्रोजेक्ट है, वो बहुत पुराना परियोजना है। बयालीस साल बाद इस परियोजना का उद्घाटन किया गया था मुख्यमंत्री जी के द्वारा, मुख्यमंत्री रघुवर दास के द्वारा। लेकिन उद्घाटन करते ही 24 घंटे के अंदर वो बह गया था, बर्बाद हो गया था। आपको उससे प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए हमने इसको शामिल किया हुआ है। आपको बता दें, अगर ये परियोजना कंप्लीट हो जाता तो इससे तीन ज़िले सबसे ज़्यादा सर्वाधिक लाभान्वित होते। उसमें आपका पहला था हजारीबाग, गिरिडीह, बोकारो जिला। ये तीन जिला का जो क्रमशः जो विष्णुगढ़, बगोदर, डुमरी और नावाडा पर, नावाडीह प्रखंड के ग्रामों में सिंचाई की सुविधा प्रदान करने का प्रावधान था इस योजना, परियोजना के तहत। चूँकि ये एक सिंचाई परियोजना था जो कि बहुत पहले इसका शिलान्यास किया गया था, लेकिन 42 साल बाद इसका उद्घाटन भी किया गया, वो बर्बाद हो गया। तो इसका जो हम लोग यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका हजारीबाग, गिरिडीह और बोकारो। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर ए है। फोर्थ प्रश्न है आपका, झारखंड पत्रकार सम्मान पेंशन नियमावली 2019 के तहत झारखंड राज्य में पत्रकारिता में अपनी सेवा देने वाले लोगों को प्रति माह कितने रुपए पेंशन के रूप में दिए जाएँगे? हाल ही में झारखंड कैबिनेट ने, हाल ही में झारखंड कैबिनेट ने एक नियमावली भी विधेयक पारित किया है, जिसका नाम था झारखंड पत्रकार सम्मान पेंशन नियमावली 2019। इस नियमावली के तहत वैसे पत्रकार जो झारखंड में अपनी सेवा देते हैं, उन्हें प्रति माह सात हजार पांच सौ रुपए पेंशन दिया जाएगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है कि यह जो पेंशन राशि है वो उन पत्रकारों को नहीं मिलेगा जो राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार के द्वारा जो अन्य पेंशन राशि वो प्राप्त करते हैं, अगर वो पहले से प्राप्त कर रहे हैं तो उन्हें ये राशि नहीं दिया जाएगा। और दो कंडीशन और भी है कि यह जो राशि है पेंशन राशि उन्हीं पत्रकारों को मिलेगा जो 1 जनवरी 2015 के बाद सेवानिवृत्त हुए हैं, जो रिटायर हुए हैं पत्रकारिता से 1 जनवरी 2015 के बाद सिर्फ उन्हें दिया जाएगा। ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। और अंठावन या 60 वर्ष के बाद संस्थान में सेवानिवृत्त हुए हैं, या तो 1 जनवरी 2015 के बाद वो सेवानिवृत्त होने चाहिए, या फिर उनका एज 18 या सॉरी अंठावन या 60 साल के बाद सेवानिवृत्त हुए हों। और साथ ही एक चीज और ध्यान रखिएगा कि झारखंड में लगातार 20 वर्षों तक पत्रकारिता में अपनी सेवा दिए हों तब ये उन्हें पेंशन राशि दी जाएगी। अगर वो उनका देहांत भी हो जाता है तो जो उनके आश्रित पत्नी या पति होंगे उन्हें जीवन पर्यंत पारिवारिक पेंशन भी दिए जाने का निर्णय लिया गया है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा 7500 फर्स्ट ऑप्शन। फिफ्थ प्रश्न है आपका, हाल ही में प्रधानमंत्री के द्वारा प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना का प्रारंभ किया गया था झारखंड रांची से, तो यह कब प्रारंभ किया गया था, डेट पूछा जा रहा है। इसमें तो सिंपल सा है, ये जो हम लोग फर्स्ट प्रश्न डिस्कस किए थे सेम उसी से, उसमें हमने डेट भी बताया था। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना जिसके तहत किसानों को जो एक पेंशन राशि उनके 60 साल पूरे हो जाने पर मिलेगी तीन हजार रुपए, तो उसका प्रारंभ आपका रांची झारखंड से किया गया था 12 सितंबर 2019 को। तो राइट आंसर आपका यहां पर सी होगा, 12 सितंबर 2019। छठा प्रश्न है आपका, हाल ही में झारखंड के किस जिले में राष्ट्रीय जल मार्ग बंदरगाह परियोजना का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है? तो बहुत इजी प्रश्न है, इसे हमने अपने करंट अफेयर्स में डिस्कस भी किया था। चलिए इस पर एक बार और हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। आपको याद होगा मल्टी मॉडल टर्मिनल, ये मल्टी मॉडल टर्मिनल है क्या चीज? तो ये आपका जो साहेबगंज जिला है वहां पर यह स्थापित किया गया है, जो कि झारखंड का पहला और देश का दूसरा मल्टी मॉडल टर्मिनल है। क्लियर है? और ये जो जोड़ा जा रहा है राष्ट्रीय जल मार्ग वो एक के साथ इसे गंगा नदी, गंगा नदी जो आपका एक ये एक राष्ट्रीय जल मार्ग है, एक तरह का मल्टी मॉडल जो टर्मिनल है, एक बंदरगाह है, वहां पर आपका जो राष्ट्रीय जल मार्ग के थ्रू वहां पर जो सेवाएं दिए जाएंगे, मालों का आवागमन होगा। क्लियर है? तो ये देश का दूसरा मल्टी मॉडल है। पहला कहां बना था, पहला को भी ध्यान में रखिएगा, ये वाराणसी में बनाया गया था। भारत के पहले मल्टी मॉडल टर्मिनल का निर्माण वाराणसी में गंगा नदी पर किया गया है और दूसरा हजारीबाग में, जो कि झारखंड का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल है। इस जो मल्टी मॉडल टर्मिनल था उसका जो लागत है आपका जो हजारीबाग में जो बनाया जा रहा है सॉरी सॉरी साहेबगंज में जो बनाया जा रहा है 290 करोड़ रुपए इसकी लागत है। क्लियर है? अब इससे क्या बेनिफिट मिलेगा? तो जो झारखंड और बिहार के उद्योग हैं, वैश्विक बाज़ार के लिए खुलेगा, साथ ही आपका जलमार्ग के ज़रिए भारत नेपाल कार्गो कनेक्टिविटी को भी सुलभ बनाया जाएगा। इस टर्मिनल की सालाना जो क्षमता है, इसको याद रखिएगा 30 लाख टन है। एक प्रश्न पहले भी हम इस पर आपके साथ डिस्कस किए हुए हैं। तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका, ये होगा साहेबगंज में। सातवां प्रश्न है आपका, हाल ही में मुख्यमंत्री रघुवर दास के द्वारा मिट्टी का डॉक्टर अभियान के तहत कितने ग्राम पंचायतों की महिलाओं को इस अभियान से जोड़ा जाएगा? ये मिट्टी का डॉक्टर क्या कॉन्सेप्ट है? ये एक अभियान चलाया गया था जो वर्तमान जो मुख्यमंत्री है रघुवर दास जी, उनके द्वारा ये एक मिट्टी का डॉक्टर कॉन्सेप्ट चलाया गया था। इसमें महिलाओं को जोड़ा जा रहा है। जो झारखंड की मिट्टी की गुणवत्ता और जो उनका क्वालिटी बोल सकते हैं कि जाँच करने के लिए यह एक तरह के डॉक्टर बनाए जा रहे हैं, जो भी महिलाएँ हैं। इसमें करीब आपका राज्य की चार हज़ार तीन सौ सड़सठ ग्राम पंचायतों में आठ हज़ार सात सौ चौंतीस महिलाओं को इस अभियान से जोड़ा जाएगा। इन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा, पहले ट्रेनिंग दिया जाएगा। ट्रेनिंग लेने के बाद ये खुद अपने गाँव में मिट्टी जाँच कर बेहतर पैदावार के लिए किसानों को जागरूक करेगी। यहाँ पर मिट्टी वगैरह देखिएगा, बहुत ज़्यादा ऐसे हैं जिसका स्थिति पहले से खराब हो गया है। तो वैसी मिट्टी का जाँच किया जाएगा जहाँ पर अच्छा पैदावार हो सकता है और किसानों को इसके बारे में बताया जाएगा। इसके लिए राज्य सरकार ने तीन हज़ार एक सौ चौसठ मिट्टी लैब भी बनाएँगे। तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका यहाँ पर पूछा जा रहा था कितने ग्राम पंचायत, तो चार हज़ार तीन सौ सड़सठ, चार हज़ार तीन सौ सड़सठ आपका राइट आंसर यहाँ पर बी होगा। एट नंबर है आपका पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की याद में झारखंड सरकार के द्वारा हिंदी साहित्य, पत्रकारिता एवं सिविल सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए निम्न में से किस प्रकार के पुरस्कार की घोषणा की गई है? तो हाल ही में आपका जब पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का निधन हो गया था, उनके बाद बहुत सारे सरकारें और भारत सरकार ने भी बहुत सारी घोषणाएँ देने, जो सॉरी सम्मान समारोह के तहत बहुत सारे क्षेत्रों में उन्हें पुरस्कार देने का एक घोषणा की गई थी। तो उसी के तहत आपका झारखंड सरकार ने भी आपका कुछ उत्कृष्ट कार्य कीजिएगा, जैसे कि आपका हिंदी साहित्य में कुछ लोग अच्छे कार्य करेंगे, पत्रकारिता में या फिर सेवल, सिविल सेवा में, तो उन लोगों को पूर्व प्रधानमंत्री की याद में एक पुरस्कार दिया जाएगा। उसका नाम रखा गया है अटल स्मृति पुरस्कार। इसको ध्यान में रखिएगा। एग्जाम में जस्ट उल्टा भी पूछा जा सकता है कि अटल स्मृति पुरस्कार किस लिए दिया जाएगा, तो हिंदी साहित्य में जो उत्कृष्ट कार्य करेंगे पत्रकारिता के क्षेत्र में और या सिविल सेवा के क्षेत्र में कार्य करेंगे उत्कृष्ट कार्य, उन्हें यह पुरस्कार दिया जाएगा, अटल स्मृति पुरस्कार। राइट आंसर आपका यहाँ पर बी होगा।
नाइन्थ नंबर है आपका, झारखंड सरकार द्वारा झारखंड पत्रकार सम्मान पेंशन नियमावली 2019 के तहत पत्रकारों को सेवानिवृत्त होने के बाद प्रति माह सात हजार पांच सौ रुपए के रूप में पेंशन दिए जाएंगे। यह पेंशन किन पत्रकारों को मिलेगा? इसका डेट भी याद रखिएगा। अभी जब हम डिस्कस कर रहे हैं इस पर पहले एक और प्रश्न आ चुका है, तो वहां पर फैक्ट हमने बताया था, तो आप डायरेक्टली इसका आंसर बता सकते हैं। 1 जनवरी 2015 के बाद जो सेवानिवृत्त हुए हैं, रिटायर हुए हैं, उन पत्रकारों को मिलेगा, या फिर अंठावन से 60 साल के बाद जो रिटायर हुए हैं उनको मिलेगा। तो इसमें सिर्फ डेट दिया हुआ था, तो डेट बेसिस पर आपका यहाँ पर राइट आंसर जो होगा 1 जनवरी 2015। यहाँ पर हमने मेंशन भी किया हुआ है, देख सकते हैं। दसवां प्रश्न है आपका, झारखंड पत्रकार सम्मान पेंशन नियमावली 2019 के तहत झारखंड में लगातार कितने वर्षों तक पत्रकारिता के क्षेत्र में योगदान करना होगा? सेम कॉन्सेप्ट के बेसिस पर अनदर प्रश्न है। कंडीशंस अलग अलग चीजें हैं, प्रश्न आपको यहाँ पर सबका जो कॉन्सेप्ट है, जो आपको स्टडी करना है एक ही जगह करना है, लेकिन प्रश्न बहुत सारे बन सकते हैं, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। इसलिए यहाँ पर देखिए एक ही टॉपिक है लेकिन प्रश्न बनने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं। तो यहाँ पर सीधा सा राइट आंसर आपका यहाँ पर बीस वर्ष होगा। आपको हमने वहां पर बताया भी था, यहाँ पर भी मेंशन है आपका। इस योजना का पत्रकार जो पेंशन राशि जो मिलेगा उन्हीं पत्रकारों को मिलेगा जिन्होंने लगातार 20 वर्षों तक झारखंड में पत्रकारिता की हो, अपनी सेवा पत्रकारिता के रूप में दिए हो 20 वर्ष तक, तभी उन्हें यह पेंशन सात हजार पांच सौ रुपए मिलेगा, या फिर उनके निधन के बाद उनके आश्रित पति या फिर पत्नी को। क्लियर है? इस तरह से आज हमने 10 प्रश्न आपके साथ डिस्कस किया, उसका हमने जरा जितना भी कॉन्सेप्ट था वो भी आपको बताया। आज के लेसन में बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, नेक्स्ट सेशन नंबर 2 में, वहां भी हम इसी तरह से प्रश्न आपको देंगे और उसके डिस्कस करेंगे। आज का जो लेसन का PDF है आपको हमारे टेलीग्राम पर चैनल पर मिल जाएगा, वहां से जरूर डाउनलोड कीजिएगा और उसे अच्छे से कवर करने की कोशिश कीजिएगा। तो थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और अगर आप हमारे स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज या फिर अदर जो मैगजीन वगैरह परचेज करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर विजिट कीजिए, वहां पर सारे आपको मिल जाएंगे। या फिर इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप टेस्ट सीरीज, ऑनलाइन क्लासेस या फिर अदर प्रैक्टिस सेट के लिए आप वहां पर ऑर्डर कर सकते हैं। Thank you.